राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है, बहुत सारे लोग इसको हवा देते हैं कि Deepender Hooda Rohtak loksabha से चुनाव लड़ेंगे और अब की बार चुनाव जीतेंगे, क्योंकि लोगों में आक्रोश है कि पिछली बार हरवा दिया गया, हारे नहीं थे। पहली बात तो ये, अगर वो ऐसा मानते हैं तो आपको लगता है कि BJP के पास कोई तोड़ है?
एक बात बताऊं आपको, मैं हमेशा राजनीति में, चुनावी राजनीति में वोट बैंक का एनालिसिस करता हूं। मैंने मान लिया Deepender Hooda जीतेंगे, किसके वोट से? मुझे वो कॉन्स्टिट्यूंसी, कॉन्स्टिट्यूंसी मतलब हल्का नहीं, कॉन्स्टिट्यूंसी मतलब वो वोटर कॉन्स्टिट्यूंसी बताओ कि इन ये वोटर वर्ग पूरी तरह से आज दीपेंद्र के साथ खड़ा है। अब वो किसान हो सकती है कॉन्स्टिट्यूंसी, वो युवा हो सकती है, स्टूडेंट हो सकती है, वो एक्स सर्विसमैन हो सकती है, वो नौकरी पेशा लोग हो सकते हैं, वो महिलाएं हो सकती हैं, वो जाट बिरादरी हो सकती है या और कास्ट ग्रुप्स हो सकते हैं। आप मुझे बताइए ना। चलो मैंने आपको बोल दिया कि चलो आप एक काम करो, Deepender Hooda के समर्थकों की लिस्ट बनाओ, कौन कौन है, कौन Deepender Hooda वोट कौन देगा?
उन लोगों का तो ये मानना है कि सभी लोग वोट देंगे, बस दो जो एरिया है उनको वो बात निकालते हैं उसमें से कि कोसली जो है वो कोसली से वोट ज्यादा नहीं आएंगी और Rohtak शहर जिसमें पिछली बार भी वो पीछे थे, तो Rohtak शहर जो है वो उनके वो नहीं है, साथ नहीं है, बाकी सारी सारी कॉन्स्टिट्यूएंसी
तो ये तो तो ये इस, इस दो में ही BJP इतनी लीड ले जाएगी कि बाकी सात हलकों से कवर ही नहीं होगी वो लीड। लोग तो मेरे को तो बताने वाले यहां तक बता रहे हैं कि किलोई में भी बराबरी का मुकाबला छूटेगा, हो सकता है किलोई में पीछे भी रह जाए। अब हालांकि लोग कहते हैं कि नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, पर मुझे सीरियस अभी हालांकि टिकट अनाउंस नहीं हुई। अच्छा एक बात बताओ, जीतते तो जब गा जब लड़ेगा, are you sure Deepender लड़ेगा?
जी, यह भी असमंजस की बात है, ये भी सोच वाली।
हाँ, एक बात बताऊं, पब्लिक पोस्चरिंग के लिए आप चाहे कुछ भी कह लीजिए, सच्चाई यह है कि आज कांग्रेस का कोई बड़ा नेता किसी भी क्षेत्र से, कोई बड़ा नेता किसी क्षेत्र से चुनाव नहीं लड़ना चाहता, क्योंकि उसको मालूम है जीतूंगा नहीं।
फिर एक चीज और है ना बाबा जी, अगर <clears throat> चुनाव नहीं लड़ेंगे, किसी और को टिकट दे दी Rohtak से, तो फिर वो एक तरीके से जो सेंध मारी होगी कि कोई ना कोई बढ़ गया घर में, किसी की इमेज इंप्रूव होने लग रही है दूसरे कैंडिडेट की।
देखिए, एक बात बताऊं आपको,
जी।
चाहिए है कि हुड्डा परिवार की राजनीति खत्म हो चुकी है। और मैं अभी पिछले दिनों एक चर्चा कर रहा था और उसकी चर्चा में मुझे बड़ा दम नजर आया, क्योंकि वो पैनलिस्ट ने बोला कि अगर दोबारा कांग्रेस जीत भी गई विधानसभा में तो भी कांग्रेस हुड्डा साहब को मुख्यमंत्री नहीं बनाएगी। और इस ये एकदम एकदम सही बात है।
भजनलाल वाला काम, भजनलाल वाला काम होगा।
हाँ, भजनलाल वाला काम होगा।
लोग ये भी कहते हैं अगर ये नहीं हुआ, हुड्डा साहब मुख्यमंत्री नहीं बने तो फिर वो नई पार्टी बनाएंगे या फिर दूसरा विकल्प BJP है उसको तलाशेंगे।
हो, BJP शायद इसी फॉर्मूले पे काम कर रही है कि हुड्डा साहब से को अपने में शामिल न करके नई पार्टी बनवाई जाए, क्योंकि इनेलो और जजपा का बहुत कमजोर होना BJP को सूट नहीं करता। इनेलो अगर 12, 14, 15% पर बनी रहे, इनेलो जजपा मिला के, ये BJP के लिए बहुत जरूरी है।
जी।
और मैं आपको बता रहा हूं, पिछला चुनाव भी भाजपा इसीलिए बहुत सारी सीटें हार गई क्योंकि इनेलो की कमजोरी की वजह से, इनेलो जजपा की कमजोरी की वजह से बहुत सारा वोट जो इनेलो जजपा का वोट था वो कांग्रेस में शिफ्ट हो गया था। इससे कम से कम 10 सीट भाजपा आ रही थी। इसलिए भाजपा हमेशा ये चाहेगी कि इनेलो कम से कम 10-12% की पार्टी बनी रहे, या हुड्डा एक नई पार्टी बना के कांग्रेस का 5, 7, 10% वोट तोड़ ले।
मैं आपके सामने ना कुछ नाम लेता हूँ, चार नाम लेता हूँ BJP जिन पे सोच सकती है या ये कैंडिडेट हो सकते हैं।
किसके?
एक तो rohtakloksabha की बात कर रहा हूँ।
हाँ,
एक तो BJP सोच सकती है कि भाई जाट के सामने जाट कैंडिडेट उतारते हैं, ये स्ट्रेटजी BJP की हो सकती है, आपको लगता है?
जरूर हो सकते। एक बात बताओ यार, BJP की इतनी out of the box thinking है कि आप BJP के थॉट प्रोसेस को प्रेडिक्ट नहीं कर सकते।
जी। जनरल दलबीर, दलबीर सुहाग,
को मैं बता रहा हूं ना, जाट कैंडिडेट कोई आ जाओ, कृष्णमूर्ति हुड्डा जी आ सकते हैं,
कृष्णमूर्ति हुड्डा जी को भी लोकसभा में लेके आ सकते हैं।
हाँ, जनरल सुहाग को लेकर आ सकते हैं, और कोई नया ले आओगे, कोई यादव कैंडिडेट, सुनिए, कोई यादव कैंडिडेट ले आएंगे, कोई अन्य अनुसूचित जाति जनजाति का कुम्हार ले आएंगे, लोहार ले आएंगे, कुछ भी ले आए, सैनी ले आओगे, पंजाबी ले आओगे।
कृष्णमूर्ति हुड्डा तो नाट रहे हैं, वो तो नहीं लोकसभा।
एक मिनट, एक मिनट, विकल्पहीनता, विकल्पहीनता कांग्रेस के पास है, भाजपा के तो विकल्प बहुत खुले हुए हैं।
कांग्रेस की सबसे बड़ी एक और प्रॉब्लम है, उसके पास कैंडिडेट ही नहीं है चुनाव लड़ने के लिए। भाजपा की सबसे बड़ी समस्या है कि उसके पास इतने ज्यादा कैंडिडेट है कि किसको लड़ाए किसको छोड़े। और एक से एक शानदार।
सतीश नांदल जी कैसे लगते हैं आपको? सतीश नांदल जी कैसे लगते हैं कैंडिडेट rohtakloksabha से?
तो मैं, मैं, मैंने कभी भी व्यक्ति सेंट्रिक एनालिसिस नहीं किए, मैं व्यक्तियों को महत्व ही नहीं देता। मेरा यह है कि भाजपा, देखिए, जब आप भाजपा से चुनाव लड़ते हैं तो बाकी आदमी जीरो से चुनाव लड़ना शुरू करता है। भाजपा का कैंडिडेट लोकसभा में ढाई लाख से शुरू करता है। ढाई लाख वोट तो भाई मोदी के, ये ऊपर तो बता दे तू कितने लिया होगा। तो ढाई लाख की बढ़त तो उसको डे वन से होती है। और एक बात बताऊं आपको, भाजपा का जो रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है ना, वो ऐसे खासी खेल नहीं है। उनके पास जो, और वर्ल्ड के एक से एक शानदार टेक्नोक्रेट्स, थिंकर्स, स्ट्रेटेजिस्ट, भाजपा ग्राम प्रधानी का चुनाव भी एक युद्ध की तरह लड़ती है। भाजपा की तो मजबूरी है ना, तो प्रधानी में भी मोदी उतार दें।
<laughs>
तो इसलिए भाजपा के पास विकल्पों की कमी नहीं है।
नहीं, बात तो विकल्प पर ही करनी है ना कि सामने कौन हो सका है। जैसे अभी ये वो एक नई प्लानिंग अपनाई है, एक नई स्ट्रेटजी अपनाई भाजपा ने कि भूपेंद्र यादव जिनका नाम चल रहा था भिवानी महेंद्रगढ़ से।
भाई एक मिनट, जाट कैंडिडेट भी हो सकता है, यादव कैंडिडेट भी हो सकता है, ब्राह्मण भी हो सकता है, अन्य किसी जाति, अनुसूचित जाति का हो सकता है, कुम्हार भी हो सकता है, और कोई भी हो सकता है, पंजाबी भी हो सकता है।
जी।
और कोई सा खड़ा कर दो जीतेगा, कोई सा खड़ा कर दो।
मैं तो सबकी मिला के बात करूं, उनको भूपेंद्र यादव को अलवर भेज दिया जहां से पहले बाबा बालकनाथ लड़ते थे।
हाँ,
तो क्या ये इशारा है कि बाबा बालकनाथ की अब रोहतक तय हो गया फिर?
जरूरी नहीं, नहीं मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। बाबा बालकनाथ विधायक हैं और वो राजस्थान में ही रहेंगे पांच साल।
ऐसा क्यों लगता है आपको?
ये भाजपा का स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स है। भाजपा वो रोज झोला उठा के आज यहाँ बैठा है, कल वहां बैठा, नहीं, वो बड़ी स्थायित्व की राजनीति करते हैं। अब पांच साल आपको ब-, ब-, क्या नाम, संगठन के लिए काम करिए, भाजपा का बेस बढ़ाइए, भाजपा के सारे लोगों को इकट्ठा करिए, संगठन में काम करिए चुपचाप। वो भाजपा संगठन की उनसे बात हो गई होगी और अगले पांच साल का उनका एक रोड मैप बना दिया होगा, उस पर वो काम कर रहे हैं।
तो रोहतक से कोई मतलब नहीं बनता लोकसभा का उनका।
मतलब जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है भाजपा को ये करने की।
तो अभी जो ऑप्शन है वो डॉक्टर साहब तो है ही फिलहाल।
वैसे मेरे मुझ मेरे हिसाब से तो लगता है कि जाट कैंडिडेट सबसे सबसे बेहतर रहेगा। भाई जाट कैंडिडेट आ गया, एक बात सुनो तो हुड्डा के कम से कम एक लाख वोट काटेगा जाटों के, कम से कम।
नहीं, पर आपके हिसाब से सबसे तगड़ा जाट कैंडिडेट कौन लगे आपको?
हुड्डा साहब, कृष्णमूर्ति हुड्डा।
कृष्णमूर्ति हुड्डा।
तो जनरल साहब भी सही है, जनरल साहब भी, जनरल सुहाग भी बहुत सही रहेंगे।
तो आप तो हुड्डा वर्सेस हुड्डा करवाना चाहोगे।
अभी तो और बढ़िया हो जाएगा। एक बात बताऊं, फिफ्टी परसेंट वोट कट जाएगा हुड्डों का, हुड्डा वोट फिफ्टी परसेंट, कृष्णमूर्ति हुड्डा किलोई से लीड लेके निकलेंगे, आज बता रहा हूं।
जी।
और एक बात और बताऊं ना भैया, लोकसभा का वोट मोदी का वोट होता है, मोदी का चुनाव है ये।
नहीं, वो बात आपकी बिल्कुल जायज है कि ये, ये जो आपने की कृष्णमूर्ति हुड्डा जी का नाम ले दिया आपने, जो BJP के दो बड़े धुरंधर हैं, कैप्टन अभिमन्यु और ओपी धनखड़, इनका नहीं लगता आपने नंबर या इंटरेस्टेड होंगे?
मैंने कहा ना, BJP
सारे नेता पहुंचा है।
BJP totally unpredictable party है, टोटली अनप्रेडिक्टेबल, आप उसको प्रेडिक्ट कर ही नहीं सकते। और एक बात और बता दूं आपको, कई लोगों को लगता है ना मोदी जी की के बारे में लोग गलतफहमी कि सारे डिसीजन मोदी जी लेते हैं, मोदी जी का कोई से नहीं है, कोई एक भी दखलंदाजी नहीं है। मुझे तो यहां तक बताया गया कि मोदी जी कैंडिडेट्स की लिस्ट फाइनल नहीं करते, कोई कोई दखलंदाजी नहीं करते, जो विभाग बना रखा है, जिन लोगों की ड्यूटी वो करते हैं। इसलिए आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कुछ भी BJP को।
तो मोदी जी तो आप यूं मान लो कि एक वो जो जैसे ये कोट है, तो फैक्ट्री में धागा की तौर आया, चैन की तौर आई, सब कुछ मिला के कोट तैयार कर दिया, लेकिन वो न जो नाम लिखा है, वो जो ब्रांड लोगो है, वो मोदी जी का काम है कि वो लोगो अपन है और सब कुछ भाजपा बनाएगी, भाजपा की टीम।
जी। बिल्कुल बिल्कुल, मोदी जी तो सिर्फ लोगो है और उस लोगों के बल पे ही प्रोडक्ट बिकता है, ये तो आपको मालूम है। क्योंकि मोदी जी भाई एक बात तो मानना पड़ेगा, ब्रांडिंग में, मार्केटिंग में आज आप मोदी का हाथ नहीं पकड़ सकते। ब्रांड मैनेजर, ब्रांड तो वो अपने आप में वर्ल्ड का इस वक्त सबसे बड़ा ब्रांड है। मोदी आज दुनिया का सबसे बड़ा ब्रांड है।
बल्कि मुझे तो कभी कभी बाबा जी ये लगता है कि ना ये जो केस स्टडी है ये इनको महिंद्रा वालों को, टाटा वालों को पढ़नी चाहिए पर्सनल ब्रांडिंग की।
पढ़ रहे होंगे, पढ़नी चाहिए नहीं। मुझे तो लगता है कि ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज और दुनिया के सभी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है मोदी फिनोमेना को स्टडी करते होंगे।
भाई आप काम करना, आप काम करते हैं और उस काम को लोगों तक को बताते भी हैं। मोदी जी की सबसे बड़ा गुण है कि वो काम भी, जैसे आम आदमी पार्टी है, वो काम कुछ नहीं करती और लोगों को बताने में बहुत खर्चा करती है, पर पब्लिक सब जानती है कि झूठ बोल रहा है साला।
जी। काम तो कर रही है, आप यूँ तो नकारन क्यों लाग रहे हो बेचारा ने। तीन सौ तीन सौ फ्री बिजली दे दी, फ्री यात्राएँ कर दी बस में।
क्या काम करती है बताइए? फ्री यात्रा काम थोड़ी ना यार, काम उसको नहीं कहते। काम किया है गडकरी ने, काम किया है गडकरी ने, काम किया है भारत।
गडकरी गडकरी जी का तो आप अगर मोदी जी से भी कंपैरिजन करोगे ना, तो वो वहाँ भी कंपैरिजन नहीं है।
क्या?
मतलब किसी भाजपा के सारे लीडर, सारे मंत्री एक तरफ और गडकरी जी एक तरफ।
नहीं, ऐसे बात नहीं है। पता है क्यों? एक मिनट, क्योंकि कुछ मंत्रालय ऐसे हैं जिनका काम पब्लिक को दिखाई देता है, कुछ मंत्रालय ऐसे होते हैं जिनका काम पब्लिक में दिखाई नहीं दे सकता, दे नहीं सकता।
जी। ये ये बिल्कुल आप
तो वो गडकरी जी इस मामले में बहुत भाग्यशाली हैं कि वो उनके पास ऐसा मंत्रालय है जिसका काम पब्लिक को पहले दिन से दिखाई देता है।
नहीं, उस मंत्रालय में इनोवेशन जो लेके आए ना वो, वो एक भी पैसा सरकार से नहीं ले रहे रोड बनाने के लिए। ये मेन चीज है जो इनोवेशन लेके आए ना, सरकार की जरूरत ही नहीं है उनको। अगर आपको एज एन इंडिविजुअल उनको छोड़ दोगे तो वो तो भी रोड बना देंगे।
नहीं, फिर भी पॉलिसी, पॉलिसी मेकिंग एक देखिए, जो पॉलिसी मेकिंग का पार्ट है ना,
जी।
वो मोदी का ही है ना। वो तो नीति आयोग ने ही पॉलिसीज बनाई ना।
हाँ, ये
सबसे एक बात बताइए ना, कांग्रेस के जमाने में इन्होंने हाईवेज पे ध्यान क्यों नहीं दिया? आज जो हाईवे सिक्स लेन हो रहा है, जो आज दिल्ली अमृतसर कटरा एक्सप्रेसवे बन रहा है, ये आज से तीस साल पहले बनना चाहिए था। हम लोग जैसे जल, जो लोग जलंधर या सुल्तानपुर लोधी, हम लोग पंजाब में रहते हैं, अभी पीछे जब ये किसान आंदोलन हो रहा था तो हमें बारह घंटे लग गए दिल्ली पहुंचने में।
जी।
तो मैंने वो अपने मित्र से बार बार यही बात कही, मैंने कहा जब ये एक्सप्रेसवे बन जाएगा तो कितना टाइम लगेगा? बोला तीन साढ़े तीन घंटे। तो ये काम जो जो एक्सप्रेसवे आज बन रहा है और बन नहीं रहा, दो साल डिले हो चुका है। कांग्रेस शासित प्रदेश पंजाब था, अब आम आदमी पार्टी, इन दोनों ने मिलके कटरा एक्सप्रेसवे को दो साल डिले कर चुके हैं और अभी भी आगे कोई संभावना नहीं है कब बनेगा। तो ये एक्सप्रेसवे तीस साल पहले बनना चाहिए था। तो ये पॉलिसी तो मोदी सरकार ने बनाई ना कि अगर भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है तो सबसे पहले अपना रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव करना होगा।
तो आ, आप इस बात को मानते हो कि अब की बार ये कार्ड खेला जाएगा Rohtak में जाट वर्सेस जाट?
खेल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। और एक बात बताऊं, मैं एक बात बताऊं आपको,
लगभग आप जी।
भाजपा जाट कैंडिडेट दे चाहे न दे, 50% जाट फिर भी BJP को वोट देगा लोकसभा में, 50%।
पचास आपने बड़ा मार्जिन दे दिया।
विधानसभा में पच्चीस, विधानसभा में 25 से 30%, लोकसभा में 50%।
लगता है पचास परसेंट लोकसभा में कि ज्यादा बड़ी बात कह दी शायद आपने, पचास
ज्यादा भी हो सकता है, 50 कम भी हो सकता है, 50 से ज्यादा 55-60 भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं।
पचास मिनिमम बताओ आप, मिनिमम।
मिनिमम 50% जाट, मिनिमम 50% जाट, हरियाणा का जाट लोकसभा में मोदी को वोट देगा।
चलो वो एक हरियाणा में कहावत है कि जी मतलब बाल कोड कोड बोला जी आगे आओ
नहीं, उसका एक कारण है ना, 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 उसका एक कारण है ना।
दो ही।
एक मिनट भाई, मोदी अगर हम कांग्रेस ने वोट दे भी दे तो हरियाणा में तो सरकार बदलेगी नहीं,
हाँ जी, आप ये कह रहे थे कि फिर भी जो जाट वोटर है वो BJP को वोट करेगा पचास परसेंट।
क्योंकि जाट वोटर के या जाट ने हिंदुस्तान के किसी भी वोटर के पास रीजन नहीं है कि वाई शुड, भाई एक आज हरियाणा के किसी भी जाट से पूछ लो कि भाई मोदी ने हटाना है, क्यों? वो पूछेगा क्यों हटाऊं? अच्छा मोदी को हटा के किसको ले आऊं? अच्छा मोदी को मैं क्यों हटा दूं? मोदी बहुत बढ़िया काम कर रहा है, ये हिंदुस्तान का हर एक जाट मानता है इस बात को। खुद हुड्डा साहब से भी पूछ लोगे तो वो भी कहेंगे हाँ भाई बात तो सही है, काम तो बढ़िया कर रहा है। तो वोटर के पास रीजन ही नहीं है कि वो मोदी को खिलाफ किसी और को वोट दे दे। There has to be a strong reason why. तो वो there is no why to vote against Modi. आप एक स्ट्रांग वाई तो पैदा कीजिए वोट इलेक्टोरेट के दिमाग में कि भाई मोदी ने वोट नहीं देनी, क्यों? मोदी को हटाना है, क्यों? आप इलेक्शन, आप किसी वोटर के साथ ये प्रूव करके दिखा दो।
चलो मेरी टीम जब मैदान में जाओगी, जो मोदी वोटर होंगे उन तो बात करेंगे, या चीज कहेंगे, फिर देखते हैं इनका रिस्पॉन्स क्या होता है उस चीज पर।
हम्म।